हेलो, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल NEVERMORE ACADEMY पे। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं अपना ये chapter CHEMICAL REACTIONS AND EQUATION, जिसका स्टार्ट हमने एक लेक्चर पहले ही कर चुका था। ये LECTURE 2 होने वाला है। इसमें हम देखेंगे इंट्रोडक्शन हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम फर्स्ट वीडियो देखने वाले हैं। स्टार्ट करेंगे हम अपना चैप्टर और बेसिक केमिस्ट्री के बेसिक से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, जो हम नाइन्थ में भी पढ़ चुके हैं। Atom, molecule, element, reactants, products क्या होते हैं, ये सारा हम देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए एटम क्या होता है। It is the smallest unit of a matter that has the characteristic properties of an element. ये हो गया रेटिफिकेशन का डेफिनेशन। इसको समझते हैं। ये वो स्मॉलेस्ट यूनिट होता है किसी भी मैटर का। मैटर क्या होता है? मैटर कुछ भी होता है, anything that occupy space and has volume, या फिर जो कुछ भी हम आसपास देखते हैं, मैं, ये, ये कैमरा, ये बोर्ड या फिर ये मार्कर, जो कुछ भी हम देखते हैं वो सारा मैटर होता है। मैटर किससे बना होता है? तो अगर हम किसी भी मैटर को काटते जाएं, काटते जाएं, इतना छोटा काट दें, ये पेन है, इसको हम काटें, इससे भी पतला हम 10 पार्ट्स में काट दें, इससे भी पतला हम काटते जाएं, काटते जाएं, तो ये हमारा बन जाएगा। एक समय आ जाएगा जो इतना छोटा हो जाएगा कि उसको अब हम आगे नहीं काट पाएंगे। उसको हम कहते, कहेंगे एटम। तो इतना छोटा पार्ट होता है एटम किसी भी मैटर का, जिसको कि आगे डिवाइड करना पॉसिबल नहीं है। हालांकि ये थ्योरी आगे एक्सपैंड हुई थी क्योंकि एटम को भी आगे डिवाइड किया जाने लगा इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में, वो हम आगे देखेंगे। आप इस तरह से समझ सकते हैं कि वो स्मॉलेस्ट यूनिट होता है मैटर का एक एटम, जिसको, जो कि किसी भी एलिमेंट का कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज़ उसके अंदर होता है। यानी कि अगर हम गोल्ड की बात करें तो गोल्ड, गोल्ड, अ, अपना येलो कलर का होता है, गोल्डन कलर कह सकते हैं उसको, तो उसका एटम भी कुछ वैसा ही प्रॉपर्टीज़ दिखाएगा। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए हम गोल्ड लिख सकते हैं, गोल्ड, सिल्वर, गोल्ड को ऑरम कहते हैं, सिल्वर को अर्जेंटम कहते हैं, या फिर कोई भी एलिमेंट आप ले सकते हैं, हाइड्रोजन कह सकते हैं, हीलियम कह सकते हैं, कुछ भी। तो ये हो गया हमारा एटम। यही है हमारा बेसिक, मतलब कह सकते हैं हमारा हीरो ऑफ केमिस्ट्री एटम होता है। इसके बिना केमिस्ट्री पॉसिबल नहीं है। उसके बाद हम बढ़ेंगे एलिमेंट पे। एलिमेंट क्या होता है? It is a pure substance that can not be broken down by any physical और chemical means into smaller substances. Element वो सब्सटेंस होता है जो कि सिर्फ एक ही टाइप के एटम से बना हुआ होता है। यानी कि अगर हम वन ब्लॉक ऑफ गोल्ड लेते हैं तो वो सिर्फ एक एक टाइप के एटम से बना होगा, सिर्फ गोल्ड के एटम से बना हुआ होगा, इसीलिए उसको आगे ब्रोक डाउन करना पॉसिबल नहीं है। जैसे हम कोई कंपाउंड ले लें, उसको हम ब्रेक कर सकते हैं। एच टू अगर हम लेते हैं, उसको ब्रेक करके हम एच टू और ओ, यानी अगर बैलेंस किया जाए तो two H two plus O two में हम ब्रेक कर सकते हैं इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलिसिस से, और या फिर बहुत सारे प्रोसेस होते हैं उसको भी हम पढ़ेंगे। लेकिन एलिमेंट को हम ब्रेक नहीं कर सकते हैं आगे, जिससे कि और नए सब्सटेंसेस मिल जाएं, उसी को कहते हैं atom. It is a pure substance that can not be broken down. उसको ब्रोक नहीं, ब्रेक नहीं किया जा सकता किसी भी फिजिकल या केमिकल मीन्स से सिंपलर सब्सटेंस में, क्योंकि वही एक वही सिंपलर सब्सटेंस होता है। फिर मॉलिक्यूल क्या होता है? मॉलिक्यूल हम देखेंगे तो group of atom combine and form molecule, यानी कि एक ही टाइप के या फिर अलग-अलग टाइप के एटम्स भी मिल के मॉलिक्यूल बनाते हैं। जैसे कि अगर हम मॉलिक्यूल ऑफ एटम्स को देखें तो molecule of different different elements को देखें तो एच टू ओ ही कह सकते हैं हम, या फिर हम दूसरे मॉलिक्यूल को कह सकते हैं। अगर एक ही टाइप के एलिमेंट्स के मॉलिक्यूल देखें तो H two hydrogen gas, O two oxygen gas, ये सारे एक ही एलिमेंट के मॉलिक्यूल हैं। अगर दूसरे मॉलिक्यूल्स को देखें जो कि अलग-अलग एलिमेंट से बने होते हैं तो वो हो गया A L two O three. Molecule और कंपाउंड में कुछ डिफरेंस होता है, वो भी हम आगे देखने वाले हैं, तो उसमें कुछ कंफ्यूजन होता है कुछ लोगों को, वो हम डिस्कस करेंगे। तो ये हो गया molecule, molecule of H two O, molecule of aluminium oxide, सब। फिर रिएक्टेंट और प्रोडक्ट क्या होता है, तो हम ये तो पढ़ चुके हैं, इंट्रोडक्शन वीडियो में ही हम पढ़ चुके हैं कि रिएक्शन होता क्या है। तो रिएक्शन दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट्स जब आपस में रिएक्ट करते हैं, मतलब कि रिएक्शन करते हैं, उसी को हम उसमें जो जो चीज़ हम मिलाते हैं, जो चीज़ पार्ट लेती है उस रिएक्शन में, उसको कहते हैं reactants. The substance that take part in chemical reaction, जो पार्ट ले रहा है CHEMICAL REACTION में। अगर हम एग्जाम्पल से देखें तो आ, यही एग्जाम्पल बार बार दे रहा हूँ। तो ये एक बैलेंस इक्वेशन है वाटर बनाने का। इसमें हम देखें कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिल रहा है, तो ये दोनों चीज़ें हमारी रिएक्टेंट्स हो गई, और जो प्रोडक्ट हमें मिलता है, एक या एक से ज़्यादा भी मिल सकता है, उसको हम प्रोडक्ट कहते हैं, रिएक्टेंट प्रोडक्ट। अगर दूसरा एग्जाम्पल हम देखें तो मैग्नीशियम रिबन का ही आपको बता देते हैं क्योंकि इस इस वीडियो में हमको मैग्नीशियम रिबन पढ़ना है। M G plus O two equals to M G O magnesium oxide. ये बैलेंसिंग भी हम सीखेंगे कि ये फार्मूला एम जी ओ कैसे बना, ये आप नाइन्थ में भी पढ़ चुके हैं। तो इसको अगर बैलेंस किया जाए तो टू लगा देंगे, two M G plus O two equals to two M G O. ये दोनों रिएक्ट कर रहे हैं, मैग्नीशियम और ऑक्सीजन रिएक्ट कर रहे हैं, तो ये हो गया रिएक्टेंट, और जो बन रहा है उसको कहेंगे प्रोडक्ट। प्रोडक्ट एक से ज़्यादा भी हो सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये होता है रिएक्टेंट, द सब्सटेंस जो कि CHEMICAL REACTION में टेक पार्ट, मतलब कि पार्ट ले रहे हैं। अब प्रोडक्ट हम देखेंगे, प्रोडक्ट क्या होता है, तो the new substance produced as a result, मतलब कि CHEMICAL REACTION में जैसा कि हमने देखा two M G plus O two देता है two M G O magnesium oxide दो पार्ट, तो जो बनता है मैग्नीशियम ऑक्साइड वही होता है हमारा रिएक्टेंट। आप ये मत समझ लीजिएगा कि हमेशा मैग्नीशियम ऑक्साइड ही बनेगा, वो डिपेंड करेगा CHEMICAL REACTION पे। The properties of reactant is totally different from that of product. ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि अगर आप मैग्नीशियम, जैसे कि मैग्नीशियम और ऑक्सीजन को मिलाते हैं तो मैग्नीशियम और ऑक्सीजन की प्रॉपर्टीज़ अलग-अलग है, लेकिन उसको मिलाने के बाद उसकी प्रॉपर्टीज़ एकदम अलग हो जाती है। मैग्नीशियम ऑक्साइड की प्रॉपर्टी एकदम अलग हो जाती है। जैसे कि अगर इसको भी वाटर के एग्जाम्पल से लिया जाए तो वो बेस्ट एग्जाम्पल होगा इसको समझाने के लिए कि हाइड्रोजन एक हाईली फ्लेमेबल इनफ्लेमेबल गैस है, बहुत जल्दी जल्दी उसमें आग लग जाता है। ऑक्सीजन देखा जाए तो ऑक्सीजन अगर फायर में दे दिया जाए तो फायर और तेज़ हो जाता है, फायर को बढ़ाने में ऑक्सीजन की मदद की जाती है। ये दोनों रिएक्टेंट हम देख रहे हैं कि फायर को आगे बढ़ाने मतलब फैलाने में मदद करता है, लेकिन वहीं अगर इन दोनों को हम रिएक्ट करवा दें और इससे बनेगा वाटर, वाटर की प्रॉपर्टी एकदम अलग हो जाती है, पानी आग बुझाने का काम करता है। तो देख सकते हैं कि जहाँ पे रिएक्टेंट आग को बढ़ाने का काम करता है, वहीं प्रोडक्ट आग को बुझाने का काम करता है। यही ये पॉइंट कह रहा है कि रिएक्टेंट के properties, properties of product, product की प्रॉपर्टी से एकदम अलग होते हैं। ये सारा हो गया हमारा बेसिक्स। इसके आने वाले वीडियो में हम देखेंगे, एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे जिसमें देखेंगे मॉलिक्यूल और कंपाउंड के बीच का डिफरेंस। वो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि कभी-कभी पूछ लिया जाता है और बहुत बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन भी होता है उसमें। अब हम देखेंगे एक्टिविटी। एक्टिविटी वन हमारे एनसीईआरटी बुक का है, जिसमें कि हम मैग्नीशियम रिबन को फायर ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कराते हैं। तो ये कहना चाह रहा है कि उसमें उसको जलाते हैं तो क्या-क्या बनता है। इससे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि बोर्ड में भी आ सकता है वो बन जाता है। देखते हैं activity one, burning magnesium ribbon. Magnesium ribbon को जलाया जा रहा है। टेक अ मैग्नीशियम रिबन। आप टीचर या फिर घर में अगर कर रहे हैं तो पेरेंट्स के देख रेख में ये एक्टिविटी कर सकते हैं। मैग्नीशियम रिबन लीजिए, rub it with a sand paper, sand paper से उसको क्लीन कर लीजिए। ये भी क्वेश्चन आता है कि आपको मैग्नीशियम रिबन को जलाने से पहले सैंड पेपर से क्लीन क्यों किया जा, करना पड़ता है। तो मैग्नीशियम एक रिएक्टिव मेटल होता है, वो बेसिकली क्या होता है, रखे रखे भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर जाता है और मैग्नीशियम ऑक्साइड बना लेता है। तो मैग्नीशियम के ऊपर एक ऑक्साइड की लेयर चढ़ जाती है, जिससे कि, जिसके कारण अगर हम बाद में चाहें कि उसको रिएक्ट करा दें, जैसे कि अभी हम जलाना चाहते हैं, तो उसमें वो रुकावट डालता है उसके, क्योंकि उसके ऊपर एक ऑक्साइड का लेयर है, इसीलिए वो अंदर मैग के छुपे हुए, मतलब कि लेयर के नीचे वाले मैग्नीशियम को जलने से या फिर ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करने से रोकता है। इसीलिए हमको सैंड पेपर से उसको रब करने की ज़रूरत है ताकि उसके ऊपर के ऑक्साइड के लेयर को हम क्लीन कर सकें। तो ये डाउट आपका क्लियर हो गया होगा। अब burn it with oxygen, oxygen के साथ रिएक्ट कराइए, ये रिएक्शन हम पढ़ चुके हैं। M G plus O two gives two M G O balance. Magnesium, two parts of magnesium oxygen gas के साथ रिएक्ट किया और दो एम जी ओ बनाया। ये होता है इसका रिएक्शन। ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आप नोट कर सकते हैं। ये हो गया हमारा एक्टिविटी, मतलब कि हम, हमने किया क्या। उसके बाद हम देखेंगे कि हमारा ऑब्जर्वेशन क्या था, मतलब कि इस एक्टिविटी को करने से हमें क्या फ़ायदा हुआ, क्या हमने देखा। Magnesium burns with a dazzling white flame. तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एक मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके डैजलिंग फ्लेम बनाता है, बताइए कि वो कौन सा मेटल है। तो वो मैग्नीशियम मेटल है। आप ऐसा ही क्वेश्चन BOARDS में भी आते हैं और लेटेस्ट 2023 में भी पूछा गया है ये क्वेश्चन, तो आप नोट कर सकते हैं। ऐसा ही क्वेश्चन पूछा गया 2023 में भी। डैजलिंग फ्लेम वाइट फ्लेम के साथ रिएक्ट करता है। ये आप याद रखिए कि मैग्नीशियम जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा तो एक वाइट कलर की डैजलिंग फ्लेम प्रोड्यूस करेगा। White powder of magnesium oxide is formed. इस रिएक्शन के बाद जो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है वाइट कलर का पाउडर होता है। बेसिकली अगर आप कोई चीज़ को जलाते हैं तो देखेंगे कि येलो फ्लेम या ब्लू फ्लेम जलता है, लेकिन यहाँ पे आपको याद रखना है कि वाइट कलर की फ्लेम आती है, बहुत, जो कि बहुत तेज़ होती है, चुभती है बहुत ज़्यादा। और जो प्रोडक्ट बनता है मैग्नीशियम ऑक्साइड वो वाइट कलर का पाउडर होता है, ये भी आप याद रखिएगा। ये वाइट पाउडर होता है और ये जब जलता है तो डैजलिंग फ्लेम प्रोड्यूस करता है। ये था हमारा एक्टिविटी कि मैग्नीशियम को ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करने या जलाने से क्या होता है।
ये एक इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है जो पूछी जाती है, तो इसको याद रखिएगा। अब आगे हम देखते हैं other reactions in daily life. अब हम CHEMICAL REACTIONS तो पढ़ रहे हैं, लेकिन कौन-कौन से CHEMICAL REACTIONS हैं जो कि डेली लाइफ में हो रहे होते हैं। हालांकि इसके, अ, इस चैप्टर का लास्ट वीडियो जो होगा उसमें हम अच्छे से डिस्कस करेंगे और ऑक्सीडेशन और रिडक्शन, अ, देखेंगे कि इनकी, अ, डेली लाइफ में क्या-क्या एक्टिविटीज़ हो रही होती हैं, इनसे रिलेटेड और भी बहुत सारे CHEMICAL REACTIONS, डॉग प्लांट और नेटल प्लांट देखेंगे। तो अभी देखते हैं सॉरिंग ऑफ मिल्क, मिल्क का खट्टा हो जाना, वो भी एक CHEMICAL REACTION होता है। फॉर्मेशन ऑफ कर्ड, दूध से दही बन जाना, वो भी एक, अ, CHEMICAL REACTION होता है। लैक्टोबैसिलस अगर बायोलॉजी में जाए तो ये बैक्टीरिया मदद करता है, अ, मिल्क से कर्ड को बदलने में, बनाने में। यीस्ट भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कुकिंग फूड, खाना बनता है तो वो भी एक CHEMICAL REACTION ही होता है। डाइजेशन, हमारे पेट के अंदर जो डाइजेशन हो रहा होता है वो भी एक CHEMICAL REACTION ही है, क्योंकि उसमें भी एक स्लो कह सकते हैं कि एक स्लो CHEMICAL REACTION होता है हमारे स्टमक के अंदर। एच सी एल होता है और बहुत सारे एंजाइम होते हैं जो कि खाने के साथ रिएक्ट करके उसको ब्रेक डाउन करते हैं। इसको कह सकते हैं डीकम्पोजिशन रिएक्शन डाइजेशन को, तो ये याद रखिएगा। रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन भी एक CHEMICAL REACTION ही होता है। जो हम सांस लेते हैं, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन सांस लिया, अ, वो रिएक्ट करता है ग्लूकोज के साथ और उसको ब्रेक डाउन करता है और एनर्जी प्रोवाइड करता है 38 एटीपी। रेस्पिरेशन को हम अच्छे से डिस्कस करेंगे, हमारे चैप्टर में एक पूरा का पूरा टॉपिक है रेस्पिरेशन के ऊपर, तो अच्छे से डिस्कस करेंगे। अभी आप याद रखिए कि ये एक CHEMICAL REACTION ही है। फिर बर्निंग ऑफ कैंडल वैक्स, क्या ये एक डाउट वाला क्वेश्चन होता है कि कैंडल का जलना क्या एक CHEMICAL REACTION है या फिजिकल रिएक्शन, फिजिकल चेंज, क्योंकि कैंडल जलने के बाद जो वैक्स प्रोड्यूस होता है, क्योंकि वो पिघल के नीचे जम जाता है और उसको फिर से रीमोल्ड करके एक नया कैंडल बना सकते हैं। लेकिन हमने ये पढ़ा है कि CHEMICAL REACTION इरिवर्सिबल होता है। तो ये, अ, मैं आपको बता दूं, क्लियर कर दूं कि बर्निंग ऑफ कैंडल एक CHEMICAL REACTION होता है। कैंडल क्या होता है? वैक्स होता है। वैक्स एक हाइड्रोकार्बन होता है, हाईली चेन वाला, कार्बन चेन वाला, मतलब बहुत लंबा चेन, जिसमें कि carbon C fifteen, C seventeen, C thirty four ऐसे करके बहुत लंबा चेन होता है कार्बन का। वैक्स का फॉर्मूले में कार्बन का बहुत लंबा चेन होता है। तो इसको हम समझने के लिए ले सकते हैं सी एच फोर, मीथेन ले सकते हैं, इसको हम बर्न कर रहे हैं तो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करा सकते हैं। और ये आपको क्लियर होना चाहिए आगे के इस चैप्टर में आ, आगे के carbon and its compound chapter में हमारे टेंथ क्लास के ये बताया गया है कि कार्बन हाइड्रोकार्बन जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है तो CO2 और H2O produce करता है। CO2 और H2O produce करता है। तो ये CO2 carbon dioxide और वाटर। तो हम ये देख रहे हैं कि ये CHEMICAL REACTION है, कैंडल का जलना। इस, ये डाउट आपका क्लियर हो गया होगा। कैंडल का जलना CHEMICAL REACTION होता है और कैंडल का पिघलना और वापस उसको रीमोल्ड कर देना, ये आप कह सकते हैं कि एक फिजिकल चेंज है। तो ये हो गया हमारा other reactions in daily life. यहाँ पे हमारे ये पहला टॉपिक क्लियर होता है। हमने पढ़ा एटम, एलिमेंट, मॉलिक्यूल, रिएक्शंस तो हम जानते हैं, रिएक्टेंट्स, प्रोडक्ट्स और एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स की। फिर हमने मैग्नीशियम रिबन के एक्टिविटी को पढ़ा, फिर कुछ इंपॉर्टेंट CHEMICAL REACTIONS के इक्वेशन को जाना और फिर other reactions in daily life हमने पढ़ा। आगे हम आने वाले वीडियोस में और जानेंगे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को। तो तब तक के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए ताकि आपको नए अपडेट्स मिलते रहें। Thank you.